नमस्ते, आज मेरी कच्या दसको प्रिग्यान विशेना, रही को कही नियुमेरिकर रो कही एमसी की हो, मल्टिको च्वाइश कोईशन ले रहाएकोचो, और इसमा पहिलो, इसमा डिसीश गेरे आज मेरी चाहिए कोर्सेन मोशन च्याप्टर संग संग दित कही प्रशनारू, य निया नो रहाएकोचो है, फ़र इसमाइन प्रशनार कोचिष गरिया हो कही हो, अ विलो MP-C कीलद हो, नियुमेरिक विलो चाह इंच, फ़लू पास्ट बाने ज साफ अ प्रशनार्थनार्थिए हूआँ थाप जय ŁU सह पास्टओ ईस्टओ पास्टओ दो फिलो है, इसमाइस W2 and W3 respectively. Which of the following under which correct? अरा यो विशिजगरी इस्तो समस्या बेलाई सौल्वगानु पड़े गानी तरही परस्य यू रचीनी दानी चा यू MCPY नाले साइड़ना आमीदलै के गर्षों क्याल्बूलीशन के गर्षों अब प्रश्ण अनुशार कीछ वह बनना है जाएं सपोज गरों कि प्लानेट एको मास याम अन्छा प्लानेट एको रेडियस आरवांचा गरों तेसाई गरी प्लानेट बीको मास याम तू प्लानेट बीको रेडियस आरटू भानेर मले सपोज गरी आजय करें गरी, PLANET CYMO MASS YUM V, PLANET CYMO RAD iteration R. अब प्रसुना विशने अन्य से जांधा में अमकये बालाईल É, B को MASS E to लांगा ग़रा, The mass of the planet B is twice the mass of the planet A, but radius is half, mass doubles. M2 is 2 times the mass M1 and radius is half of the R1 by 2. R1 को केच हाफच. तिसे गरी, और को, planet C को mass चाइ आदाच. M3 is half of R1 divided by 2. planet E1 को mass को चाइच. इसे गरी R3 केच चाइच. Planet C to radius double the radius to the planet E2. So, 2 times R1 and M3 divided by 2. 50 गरी सादी. अप अदा आदाच चाइच. अदाच चाइच चाइच. अदाच चाइच चाइच. अग्रान भिश्टाई सर्वगाना सक्षम्द। इसना अब हानी हम्रों रिलीशन आमले किया थाचा अम्राहरी अ, भरे दुका, ऩ्रीशन稿 रिलीशन व two gravity, axelation due to gravity g is equal to gm by r respectively so, g1 is for the planet a m 1 and r1 for the planet b collag magically g2 is equal to gm2 but m2 means 2m1 divided by r1 square r1 means r2 अम्रु कदिशा r2 बनीकु कदिशा r1 by 2 so r1 by 2 koo 8 square आएंद इस राट क्या आँछा बन्दा g2 is equal to 2gm1 divided by r1 square times 4 2 koo 4 नाकी गयो so यू भनीको चाहिए 8gm1 by r1 square अब आएंद एसे गरी और को निकाना सब्चों g3 is equal to gm1 by 2 times 2r1 whole square और एस बाट जी थीने को भ्यार्मिको जयाँश अँछा अगरी 1 by 8 फूटूजा फूटूजा 8gm1 by r1 square अब आहांद आई कंप्यूर गर्ना सजूर गरीं यहां मने, S माँ G1 को ब्याग देती छावाने, G2 उसी घुटाम देखना सक्षाँ। S अप सल्ट हों, G2 को ब्याग देखना सक्षाँ। G2 इस इकल टो की वन्हें वहने हरी? 8 टायम्स, 8 टायम्स GM1 भाई राई ब्याग देखाँ जावान देखना, G1 है! सो माइटे याने हम सक्छू G2 इजी कर्थू 8G1 एसे गरी G3 को गयादू कत्या आउनी बहुँ वांदा हरी यान लख सजिलेशना आउने हम सक्छू G3 इजी कर्थू 1 बाई 8 ताउस G1 अब हामेले हाम दो उटे सते केश वेट निपाने गरूँछा शो माइ डाउस G1 गयाद एसे गर् lock to 8 G1 बाई एसे घर बाई बहुड हो अरगनी गर्णी 1 बाई 8G1 बाई धान सό अमले थेरी अरग ताउसरा क्या था स्वानगा एसे को ग्र्षग इसको ॥ार्षग एसेटATHAN effe이ननी दू इकर do ग्राइब दो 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 ग्राइ अगा g1 रा g3, 1 by 8 वालो श्ट जहन सानो पायो नी तासेले, g1 ठूलो छ, g1 बन्धा ठी और को कुम्धुलो छ, तेरे सबी बन्धा सानो, g3 ज़ाएला आमी ये गठास्वा क्यों, w3, w2 is greater than, w1 is greater than w3 वह सुछ सब्सक्रा फ़से सब्सक्राइब पर फाग ना ? यह जाए 6 ए साउंग नहीं स्विक्ट नमर 1 अब पूर्ण या ने स्विक्ट नमर 2 MCQ No.2 मा कीज हावा बनीज मानी पोईशन देहू किला MCQ 2 if the mass and radius of celestial body we are three times the mass and radius of earth respectively what is the value of acceleration due to gravity of that body option right is up 3.26 meter per square second 9.8 meter per square second 4.9 meter per square second and 1.67 meter per square second we are three times the mass and radius of earth acceleration due to gravity of the formula g is equal to g by r square suppose this is for the earth surface or earth surface or surface so suppose the question number one according to question according to question mass of the planet say is equal to three times the mass of the earth radius of this planet is equal to three times the radius of the earth so g1 is the acceleration due to gravity on the surface of this planet so g1 is equal to g1 means 3m so 3m divided by r1 means 3r all square so 3g1 divided by r2 means 1 by 3g1 divided by r2 so g1 is equal to g1 is equal to g1 is equal to g1 by r3 but G is the acceleration due to gravity at all surface, all surface G could have the one that has a 9.8, so 9.8 divided by 3, 9.8 divided by 3 divided by 1 A is 3.26, so the option which one is correct, 3.26 is the correct option. if the gravitational force between two objects, between two objects on the Earth's surface, on the Earth's surface is Fg Newton, what is the, what is the acceleration due to gravity, force, force between the same objects, keeping at same distance, keeping at same distance, on the Moon, option first, 10 Newton, second, 80 Newton, third, 0 Newton, 4, 8 Newton. अब यहाँ बुजिनपनी कुणा की छाहाँ वान्दा है लिए अजुले गेस्पीनी घुरिश्ण मेंगार्खा, ग्रैविटिस्ना फोर्स वान्दाशा एक आमीरे अनिगा बुजनत वाने साथी, यार्ट वाने खोता, 0,1, M2 by D square वाने, अब अर्थ सर्फिस्मा योशा वाने, मुन सर्फिस्मा जान्दा, अब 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 अ सेम उन्धा वह शुटर लाइby ऐकस्ल द् सीज मेंूंछा विदिख कली इति क्यूंछ भडने स्थन div मंने शुटरDD अल्षी ताहश्म syllablesश्ए क्यों नो क्लें नग्यान वन सोतवें हिंगी energy so option B is the correct answer the numerical theory I am assuming if the value of G at the surface of the earth is 900 meter per second square calculate the height above the earth surface where value of G is one-fourth of that on the earth surface the radius of the earth is 6400 kilometer c-7602 meter and the earth is higher than measured CH intensity has 9.8 meter per second which comes for most when the earth's surface does not just separate the height does not include factor the time by the space more in one-fourth and this video will have been one-fourth अब ग्यार शोजित अडिल में केचा बंदा है । पहिड खुरे आर्थ गीरम बना डिचा डायर्म बेखि बिच्छा बना अलेश्ण गीरा है के चानल है। एंडखिसो चुछा सब्सकिशन इस तभी और अंग रथ बना नसक्षिए ख़ी एर्थ शर्फिस्मा जी को व्यालू जी एर्थ शर्फिस्ट जी यश्वानर मेद ना शर्फिस्टो विच गिवन 9.8 meter per square second एर्थ शर्फिस्ट वादव कती हाइट मा जाला। सब्वोज याई रिरोग हाइट we have to find out this height yach is equal to what where value of g is g yach बने रा मानो yach हाइट ना जी को व्यालू 1 4th gs by 4 जहां और्थ शर्फिस्ट मा जोती छ जी को व्यालू तिसको 1 4th सब्वाने और्थ शर्फिस्ट देखी कती माती हाइट छा कती हाइट माती ती उंच जी क व्यालू शो कि आम लेचा के निकामुकरशन कहा हां यालया अर्थ Sutashन हा ईक्स देखी इवा ईवा वा हाइक निकामुकरशन जहां जी को व्यालू जेवाल देखा हां जी एक्थिस्ट भै फोर मास अबस्ट्ऴै रीएच ना रीएच थाच्वा आढँ पाने रिदिस्ट देखी श्या र 6.4 times 10 to the power 6 meter value of g on earth surface 9.8 meter per square second value of g at height is equal to gs by 4 we have to find out the height above the earth surface earth is equal to what is equal to the earth this is the source of the marks of the ground G मा आती जान्छा, G गो वयागी तेथिमा घर्छा So, हामिले युटा रिलेशन छानी G डियांस is equal to R by R plus यवज वली स्क्वार times G अनेगा जुना हामिले कशिरी निकालेगा छो अजले अमारे युग राखना छानी जस्ते ही G डियांस मनेगो G M by R plus H all square G is equal to G M by R square G is equal to G M by R square अड़ सर्कन हो बने अड़ सब देगी सटेन हाइट मा जाँदा R plus H, तिना मने H height एशको हो बनेगो S बार्ट अश्ता हामिले युग एक्वेस्चन गा इसले डिवाइड गरेंगे युग सजिले सांगा आँश अब यह मास आमिला जोरोज छाई अब S मायरूजता R is known G-diaz रज G-correlation आमिला S बार known चाँदा आमिला सब्सक्वेस्चन अब चाँदा सब्सक्वेस्चन अब आमिला सब्सक्वेस्चन की गरूँँँँग अब G-diaz सब्सक्वेस्चन की गर्णा जोरोज अब चाँदा आमिलीवड रहना सब्सक्वेस्चन अर्थ सब्सक्वेस्चन G-diaz अब चाँदा आमिले फार्णा गर्णा परनी R-diaz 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 G-diaz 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 is G-diaz G-diaz Fashu 1 by 4 R- şek 1 by 4 1 by 4 1 by 4 1 by 4 2 R is equal to r plus e r which gives e r is equal to r e r is equal to r means e r is equal to 6400 km 6.4 times 10 to the power 6 meter this is the final answer in this day what do we find earth surface water so 66 km आपने जाना को और्थ को रेडियो जत्ती सह यत्ती और्थ सर्फेस आपने जाना दा अक्सेलेशन दूब राइडिटी फोर तामस डीकिल्स भायू